Friends, cook with Darakshan channel में मैं आप सबका इस्तकबाल करती हूँ।
तो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं बिरयानी के साथ खाए जाने वाली करी। बेसिकली ये हैदराबाद बिरयानी के साथ खाई जाती है। जनरली इसे साउथ में ज़्यादा पसंद करते हैं, नॉर्थ में तो स्पेशली हम नहीं खाते हैं, लेकिन साउथ इंडिया में इसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं।
इसे बनाने के लिए हमने लिया है 2 टेबलस्पून तिल, 2 टेबलस्पून मूंगफली, एक बड़े साइज़ की प्याज, हाफ कप सूखा नारियल जिसे मैंने 1 घंटा गर्म पानी में भिगा दिया था, 2 बड़े साइज़ का टमाटर जिसे रफली चॉप कर लिया है, 2 हरी मिर्च। पैन मेरा गर्म हो चुका है और अब मैं मूंगफली के दानों को थोड़ा सा रोस्ट कर लेती हूँ। इन्हें मैं मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर रही हूँ। इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है और अब मैं इसमें तिल को भी डाल देती हूँ। और तिल को रोस्ट करने के लिए गैस की फ्लेम को लो कर देती हूँ, जिससे ये अच्छे से रोस्ट हो सके। ये बहुत अच्छे से रोस्ट हो गया है और अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर देती हूँ। इसको प्लेट में निकाल लेती हूँ। जब तक हमारे तिल और मूंगफली के दाने ठंडे होते हैं तब तक मैं अपने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और सूखे नारियल का पेस्ट बना लेती हूँ। ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है और मैंने मूंगफली के दानों को साफ़ कर लिया है और अब मैं इन दोनों चीज़ों का भी पेस्ट बना लेती हूँ। ग्रेवी को तैयार करने के लिए मैंने ले रखा है 2 टेबलस्पून ऑयल, हाफ टी स्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून पीले सरसों के दाने और कुछ करी लीफ। तेल हमारा गर्म हो चुका है और अब मैं इसमें डाल देती हूँ ज़ीरा और सरसों के दाने। हमारा ज़ीरा और सरसों के दाने चिटकने लगे हैं और अब इस स्टेज पर ऐड कर देती हूँ करी लीफ। अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ प्याज का पेस्ट। आप इसके साथ अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं। प्याज का पेस्ट ऐड करने के बाद इसे मीडियम फ्लेम पर 2 मिनट तक भूनूंगी। ये देखिए हमारी प्याज का कलर चेंज हो चुका है और अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट जिसे मैंने पहले ही बना लिया था और इसे भी मैं मीडियम फ्लेम पर 2 मिनट तक भूनूंगी। 2 मिनट भूनने के बाद इसमें ऐड कर देती हूँ 1 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और 1 टीस्पून नमक।
सभी मसालों को ऐड करने के बाद मैं इसे मीडियम फ्लेम पर 5 मिनट तक भूनूंगी। मसालों को अच्छे से भूनने से ये होता है कि उन्हें एक अच्छा टेस्ट मिलता है और उसका कच्चापन भी चला जाता है। 4 से 5 मिनट हो चुके हैं और अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ मूंगफली और तिल का पेस्ट। इसको भी 5 मिनट तक अच्छे से पकाऊंगी। मिनट हो चुका है, ये अच्छे से भुन चुका है। ये देखिए हल्का हल्का ऑयल भी ऊपर आने लगा है। और अब मैं इसमें मिला देती हूँ नारियल का पेस्ट। 2 मिनट तक पकाने के बाद इसमें ऐड कर देती हूँ 1.5 कप पानी। पानी मिलाने के बाद मीडियम आंच पर 10 मिनट तक पकाऊंगी। 10 मिनट हो चुके हैं और हमारी करी बिल्कुल सर्व करने के लिए तैयार है। आप अपने पसंद के मुताबिक इसको गाढ़ा और पतला कर सकते हैं। मुझे थोड़ी थिक करी पसंद है, इसलिए मैंने इसे थोड़ा गाढ़ा रखा है। आप इस करी को हैदराबादी चिकन बिरयानी या मटन बिरयानी के साथ सर्व कर सकते हैं। बिरयानी का लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मौजूद है। तो अगर हमारी करी की रेसिपी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.
Thank you.
Thanks for watching.